hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। तो हम लोग का दिन आज गैरेज में निकल गया। गैरेज में काम हो रहा था गाड़ी का, तो थोड़ा ज़्यादा मेहनत का काम था, तो हम चले गए थे, इसीलिए दोबारा फिर गोड़ी के जुगाड़ में, तो गोड़ी उस दिन नहीं मिला तो हम मछली लेके आए थे। तो उस दिन फिर रात हो गया हम लोग काम करते करते। देख सकते हैं video में कि रात हो गया। उसके बाद रात में फिटिंग हो रहा है गाड़ी, पत्ती का सेट पूरा फिट हो गया। उसके बाद सुबह हमको जाना था chechis लाने के लिए, तो chechis लाने के लिए दो chechis था, तो दो ड्राइवर हम लोग चले गए। तो देख सकते हैं कि फिटिंग हो रहा है, तो रात हो गया फिट करते करते। उसके बाद हम लोग एजेंसी में चले गए दस बजे। दस बजे गए तो स्टाफ स्टाफ आने में ग्यारह बज गया। उसके बाद जो गाड़ी बुक किया था ओनर, गाड़ी का जो मालिक है, वो आया बारह के लमसम। उसके बाद पूजा पाठ कराने में तीन बज गया। तीन बजे के बाद देखिए हम ये गाड़ी का फ़ोटो अपलोड किए हैं, देख सकते हैं video. ये पूजा पाठ काफ़ी दो ढाई घंटे तक हुआ, तीन बज गया है। अब गाड़ी निकलेगा, इसको लेके जाना है यहाँ से पैंतीस चालीस किलोमीटर दूर। तो हम बाद में हमारा ये हो गया, बोलते हैं कि नहीं तुम कार से चलो और दूसरा आदमी इसको लेके जाएगा। हम बोले चलो ठीक है। तो हम लोग कार से निकल गए और एक एक्स्ट्रा आदमी था तो वो chechis लेके चला गया। तो रास्ता में हम लोग जाके आगे रुके हुए थे। उसके बाद ये chechis जो है तेल डालने के लिए गाड़ी में, कि इसमें तेल डाला जाए तब वहाँ तक जा पाएगा। तो तेल डालने के लिए हम लोग रास्ता में रुके थे टंकी पे, तब ये लोग पीछे से गया वहाँ। अभी आप लोग देख सकते हैं पूरा ये गाड़ी का सोलह चक्का गाड़ी है और ये <clears throat> Cuttack का एजेंसी है जहाँ पे काफ़ी गाड़ी आज मतलब कि निकली है। आज छः गाड़ी निकला है सुबह से, जिसमें दो हम लोगों का था। अभी हम कार में बैठ गए। ये हमारा ब्लॉग था। देखिए हम लोग टंकी पे आ गए हैं, टंकी पे जा रहे हैं। यही टंकी है। हम लोग काफ़ी समय से आके पहले रुके हुए थे और यहाँ पे chechis फिर आके लग गया तेल डालने के लिए। अभी यहाँ रुकेंगे, तेल इसमें डाला जाएगा। उसके बाद <clears throat> ये chechis चली जाएगी गैरेज में, जहाँ बॉडी वॉडी का काम होगा, और हम सीधा हम लोग चले जाएंगे पारादीप। <clears throat> देखिए यहाँ पे तेल डाला जा रहा है। तेल डालने के बाद हम यहाँ से निकल जाएंगे। आप लोग video में पूरा देख सकते हैं पारादीप। उसके बाद आपको दिखाते हैं video.
नहीं, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। अभी मैं पारादीप में फिर आया हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं इस video में हम लोग chechis निकालने के लिए गए थे। अभी दूसरी जगह गाड़ी का बात हुआ है तो वहाँ हम लोग आ गए। अभी गाड़ी जो बात हुआ है वो गया है अंदर खाली करने के लिए, अभी आया नहीं है। देखते हैं आता है तो क्या होता है। क्लियर तो है कि बात हुआ है तो मिल जाएगा गाड़ी। ऐसे भी कल होली है तो गाड़ी घोड़ा तो कल बंदे रहेगा। तो ठीक है दोस्तों, video पूरा देखिए और आज के लिए।